अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम वही टॉपिक लेके दोबारा आए हैं TPACK का। पर अब हम TPACK को देखेंगे कि अगर हम अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन में इसको अप्लाई करें, प्री स्कूल में देखें, तो हमें टीचर्स को किस किस्म की प्रोफेशनल ट्रेनिंग देनी चाहिए जिससे उनकी कंटेंट, पेडागॉजी और टेक्नोलॉजिकल स्किल एनहेंस हो सके, और स्पेसिफिक उन टीचर्स के लिए जो अर्ली ईयर्स में जाके पढ़ाएंगे, प्री स्कूल्स में पढ़ाएंगे। हमारे पास बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टडी है और इस स्टडी ने इस चीज़ को डिस्कस किया है, उसको हम देखते हैं कि वो स्टडी क्या है। अब मैकेनी एंड वॉट ने 2017 के अंदर एक स्टडी की थी जिसके अंदर उन्होंने एक्सपर्ट्स के व्यू लिए थे TPACK से रिलेटेड कि अगर हम TPACK की ट्रेनिंग अर्ली ईयर्स की टीचर को दें तो प्रायोरिटीज़ एजुकेशन की क्या होनी चाहिए, ट्रेनिंग की प्रायोरिटीज़ क्या होनी चाहिए। सो, उनकी स्टडीज़ की फाइंडिंग्स हमारे सामने क्या आएंगी, अब हम उसको डिस्कस करेंगे। ये स्टडी कंडक्ट की गई थी, इसका जो बुनियादी मकसद था वो ये जानना था कि प्राइमरी स्कूल जो टीचर्स हैं उनको किस किस्म की जो है नॉलेज और स्किल्स रिक्वायर्ड है, पर्टिकुलरली किंडरगार्टन के टीचर्स को, ताकि वो इफ़ेक्टिवली जो है काम कर सकें अपनी क्लासरूम में, बच्चों के साथ इंटरेक्शन कर सकें और ऐसा इंटरेक्शन कर सकें जिसके अंदर वो technologically rich learning environment create कर सकें। तो किस किस्म की नॉलेज और किस किस्म की स्किल्स उन टीचर को रिक्वायर्ड होनी चाहिए और हैं। सो जो मेन इसका मकसद था वो ये जानना था कि प्री स्कूल टीचर्स को क्या पता होना चाहिए प्री स्कूल में एंटर होने से पहले, पेडागॉजी के बारे में, कंटेंट के बारे में और स्पेसिफिकली टेक्नोलॉजी के बारे में, कौन सी टेक्नोलॉजी वहाँ इस्तेमाल हो सकती है। सबसे पहले हम देखेंगे कि लिटरेचर रिव्यू इस स्टडी के अंदर क्या कहता है। मैकेनी एंड वॉगेट की 2009 की स्टडी है और वो ये बताती है कि जो मोस्टली हमारे पास सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है अर्ली ईयर्स के, उनका बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट है और इफ़ेक्ट है बच्चों की रीडिंग स्किल्स के ऊपर। मिसाल के तौर पे उन्होंने बताया है कि आप अगर टेक्नोलॉजिकल रिच लर्निंग एनवायरनमेंट मौजूद हो जिसके अंदर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक पिक्चर बुक्स हों, आपके पास प्लेइंग एजुकेशनल कंप्यूटर गेम्स वगैरह हों, तो इनका छोटे बच्चों पे, किंडरगार्टन के बच्चों के ऊपर, उनकी लिटरेसी डेवलपमेंट के ऊपर बहुत पॉजिटिव इफेक्ट होता है। लेकिन प्री सर्विस जो टीचर्स हैं बुनियादी तौर पे उस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के लिए रेडी नहीं है। किस हिसाब से रेडी नहीं है, अब हम इसको देखेंगे किस हिसाब से रेडी नहीं है। तो नॉक्सन और रिजा ने 2009 में एक असेसमेंट की थी, एम्पायरिकल डाटा था उनके पास, जिसके अंदर उन्होंने ये देखा था कि हमारे यहाँ टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में किस तरीके से प्री सर्विस टीचर्स ट्रेनिंग दी जाती है टीचर्स को, स्पेसिफिकली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो उन्हें क्या चीज़ें उनके सामने आई। उनके सामने एक चीज़ ये सामने आई कि उन्होंने फाइंड आउट किया कि एक डेफिशिएंसी है उनकी कॉम्पिटेंस में टीचर्स की। Teachers are not competent enough to use the modern technology and integrate it into their teaching and learning process in their classroom. ना सिर्फ उनमें कॉन्फिडेंस की भी कमी है, ऑफ कोर्स जब कॉम्पिटेंसी मौजूद नहीं होगी तो इसलिए most of the time teachers जो हैं वो रिलेक्टेंट होते हैं टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने से मुतल्लिक। दूसरी चीज़ उन्होंने ये फाइंड आउट की कि there is a insufficient technological resources in pre service teacher training institution. Institution के अंदर और जहाँ वो टीचर्स इंटर्नशिप कर रहे हैं या स्कूल्स जहाँ वो इंटर्नशिप कर रहे हैं वहाँ भी आपके पास टेक्नोलॉजिकल रिसोर्सेज अवेलेबल ही नहीं है। जब अवेलेबल होंगी ही नहीं तो वो सीखेंगे कैसे और फिर उसमें कॉन्फिडेंस कैसे आएगा और फिर उन्हें इस्तेमाल कैसे करेंगे। तीसरी चीज़ लिटरेचर से हमें ये पता चलती है कि इन टीचर ट्रेनिंग जो इंस्टीट्यूशंस हैं इसके अंदर कोई मॉडल्स और एग्जांपल्स मौजूद नहीं होती जब हम टेक्नोलॉजी पढ़ा रहे होते हैं कि आपने इस टेक्नोलॉजी को इस तरीके से इस्तेमाल करना है। और जो इससे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि टेक्नोलॉजी जो है वो फ्रिक्वेंटली उनको ये समझाई जाती है कि करिकुलम में अक्रॉस द करिकुलम इस्तेमाल करने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। इस वजह से भी टीचर टेक्नोलॉजिकल स्किल्स नहीं सीख पाते। आ, अब हमें स्टडीज़ में और क्या चीज़ें मिलती हैं जब हम लिटरेचर रिव्यू पढ़ते हैं। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर क्या है हमारे पास अवेलेबल जब हम Early Literacy की बात करते हैं तो हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक स्टोरी बुक्स मौजूद हैं, कंप्यूटर बेस्ड प्रोग्राम मौजूद हैं जिनका फोकस है फोनिक्स पे और वोकेबलरी डेवलपमेंट पे। सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन मौजूद हैं जो बच्चों को हेल्प आउट करती हैं रीडिंग में भी और राइटिंग में भी। सॉफ्टवेयर ट्यूटोरियल भी हमारे पास अवेलेबल हैं और हमारे पास इंस्ट्रक्शन टेलीविज़न शोज़ भी मौजूद हैं। सेसमी स्ट्रीट भी आपने देखी होगी। इसी तरह डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके बच्चों के लिए बहुत से प्रोग्राम्स हैं, कुछ प्राइवेट प्रोग्राम्स और चैनल्स हैं जो अपने प्रोग्राम्स बनाते हैं और बच्चों को सपोर्ट करते हैं। तो बुनियादी तौर पर इन तमाम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का जो मकसद है वो बच्चों की Early Literacy स्किल्स को डेवलप करना है। अब हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को हम Early Literacy में और किस तरीके से देखते हैं, स्टडीज हमें ये बताती हैं कि जब हम इन टेक्नोलॉजिकल टूल्स को और ऐप्स को और सॉफ्टवेयर्स को इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली ये बच्चों की रीडिंग स्किल भी डेवलप करती है और लिटरेसी बाकी जो स्किल्स हैं उनको भी डेवलप करने में सपोर्ट करती है।